बच्चों, मैं आपको आज एक कहानी सुनाने जा रही हूँ। हुआ यूँ कि एक बार ट्रेन से पिता पुत्र यात्रा कर रहे थे। पुत्र ने खिड़की के पास बैठने की जिद की, क्योंकि पिता खिड़की की सीट पर ही बैठे थे। पिता ने खुशी खुशी खिड़की की सीट पुत्र को दे दी और खुद बगल में बैठ गए। ट्रेन में आसपास और भी कई यात्री बैठे थे। ट्रेन चली तो पुत्र बड़ी उत्सुकता से चिल्लाने लगा, देखो पिताजी, देखो, नदी, पुल, पेड़ पीछे जा रहे हैं, बादल भी पीछे छूट रहे हैं। पिताजी भी उसकी हाँ में हाँ मिलाते रहे। उसकी ऐसी हरकत को देखकर वहाँ बैठे यात्रियों को लगा कि शायद इस लड़के को कोई दिमागी बीमारी है या कोई अन्य समस्या है, जिसके कारण यह ऐसी हरकत कर रहा है। पुत्र बहुत देर तक ऐसी अजीबो गरीब हरकत करता रहा। तभी पास बैठे एक यात्री ने पिता से पूछा कि आप अपने पुत्र को किसी अच्छे डॉक्टर को क्यों नहीं दिखाते, क्योंकि उसकी हरकत सामान्य नहीं है। हो सकता है कि उसको कोई दिमागी बीमारी हो। उस यात्री की बात सुनकर पिता ने कहा कि हम अभी डॉक्टर के पास से ही आ रहे हैं। पिता की बात सुनकर यात्री को आश्चर्य हुआ, क्योंकि पिता ने बताया कि मेरा पुत्र जन्म से ही अंधा था। कुछ दिन पहले ही इसको आंखों की रोशनी प्राप्त हुई। इसे किसी दूसरे की आंखें लगाई गई हैं और जीवन में पहली बार यह दुनिया को देख रहा है। यह इसलिए ऐसी हरकत कर रहा है क्योंकि ये सारी चीजें इसके लिए एकदम नहीं है। पिता की बात सुनकर आसपास बैठे लोगों को अपनी गलती का एहसास हुआ और उन्होंने पुत्र के पिता से माफी मांगी। तो बच्चों, जिंदगी में कई बार हम बिना सच्चाई जाने ही कुछ लोगों के प्रति अपनी एक राय बना लेते हैं, क्योंकि हम उसके बारे में वही सोचते हैं जो हमें दिखाई देता है। इसलिए किसी के बारे में आप राय बनाने से पहले हमें उसकी सच्चाई जान लेनी चाहिए, जिसके बाद में सच्चाई का पता लगने पर शर्मिंदा न होना पड़े।